नमस्कार, आइए बात करते हैं सबसे पहले आपकी कनिष्ठा उंगली के बारे में। कनिष्ठा उंगली की लंबाई बहुत सहज रूप से सूर्य की उंगली के प्रथम पर्व तक पहुंच गई उंगली। बुद्धि की कोई कमी नहीं है, भाषा शैली की कोई कमी नहीं है और साथ ही साथ पर्व भी अपने आप मानसिक मजबूत है, व्यवहार भी सुंदर है और धन के आगमन भी निरंतर दिखते हैं। बात करता हूं आपके यहाँ सूर्य की उंगली के बारे में। सूर्य की उंगली का प्रथम पर्व अनुकूल, द्वितीय पर्वत पर भी किसी प्रकार के कोई रोग की संभावना दिखाई नहीं देती, खासतौर से हार्ट के रोगों को कहीं भी दिखाई नहीं देते और साथ ही साथ जो वर्तमान का हाथ में दिख रहा हूँ उसके रोग को मैं बोल रहा हूँ और थर्ड पर्वत भी यानी कुल मिलाकर सम्मान की कोई कमी नजर नहीं आती। मैं बात करता हूँ आपकी शनि की उंगली के बारे में। शनि की उंगली और यहाँ पर अगर उसको देखते हैं तो वो धन के अच्छे स्रोतों के लिए जानी जाती है, साथ ही साथ जानी जाती है आपको कोई विशेष रूप से जल्दी में कोई रोग तो परेशान नहीं करने वाला। अभी यहाँ पर जल्दी में कोई रोग परेशान नहीं करने वाला है। सेकंड पर्व पर किसी प्रकार के धन नुकसान के योग भी नहीं है और आर्थिक पर्व भी यहाँ पर सामान्य रूप से ठीक है। बृहस्पति की उंगली के लिए बात कर लेता हूँ। आपका सवाल है मैं सेकंड मैरिज का। निश्चित रूप से मैं कह सकता हूं कि आपके जीवन में इस पर्वत पर इसके सेकंड पर राहु रेखाएं रही होंगी, लेकिन वो तलाक होने के बाद या किसी और स्थिति के बाद जो है वो रेखा यहाँ से हट गई हैं। वर्तमान में पर्वत इस बात का इन्वॉल्वमेंट कर रहा है कि आने वाला समय आपके लिए कम से कम पत्नी से संबंधित सहयोग को सही तरीके से दिखलाएगा, उसमें आपको योगात्मक रूप से सहयोग मिलेगा। बात करेंगे इसके बाद हम बुध पर्व के बारे में। जहां कनिष्ठा उंगली ठीक थी वहीं बुध के पर्व पर बहुत ज़्यादा मजबूत रेखा नहीं है, यानी कि अगर व्यापार करें, नौकरी करें, किसी भी क्षेत्र में काम करें, लेकिन यहाँ पर वो इतनी बढ़िया रेखा नहीं है जो आपकी धन की स्थिति से आपको संतुष्ट कर सकें। यानी आप अपने जीवन के अंदर जिस भी कार्य को कर रहे हैं उससे धन के बहुत अच्छे स्रोत नहीं है, उससे बहुत अच्छा लग्जीरियस जीवन व्यतीत नहीं होता। इस तरह को दिखलाने वाला ये बुध का पर्वत क्योंकि उठा हुआ है तो जैसे ही पैसा आया फट खत्म हो गया और लाभ की स्थिति बहुत कमजोर रह गई। मैं बात करूंगा इसके बाद सूर्य पर्व के बारे में। सूर्य का पर्व आपके जीवन के अंदर ये नीचे वाला ट्रेंगल बनता है तो व्यक्ति को निश्चित रूप से अगर व्यक्ति प्रयास करे तो उसको राज्य सरकार से संबंधित कार्य मिल जाते हैं। कुल मिलाकर के ये उस प्रकार के स्रोत हैं और क्योंकि ये सूर्य का पर्व अच्छा ऊर्जित है तो आपके जीवन के अंतर्गत आपको ऊर्जा बनाए, मान बनाए रखेगा और आप अपने कर्म क्षेत्र में अपना काम कर सकते हैं।
मैं बात करता हूँ शनि के पर्व के बारे में। धन का पर्व, शनि का पर्व और बहुत ज़्यादा मजबूत स्थिति में नहीं है, यानी कुल मिलाकर ये अभी बहुत यहाँ स्पष्ट रेखा नहीं है। इतनी भर रेखा होने से व्यक्ति के जीवन का अच्छा सुख साधन संपन्नता नहीं मिलती है। यहाँ पर अच्छी खासी एक रेखा अभी ऊर्जित है और आपके जीवन में प्रयास चल रहे हैं आपके, और अच्छे धन भी आपको प्राप्त होंगे। इसके बाद बात करता हूं मैं आपके बृहस्पति पर्व पर। बृहस्पति का पर्व पर एक बहुत शानदार ब्रैकेट बन जाए, चतुर्भुज व्यक्ति का जीवन में स्वयं का मकान व्यक्ति अपनी मेहनत से बना पाता है। यहाँ भी कुछ एक्स का सा चिन्ह प्रतीत हुआ, यानी नौकरी का प्रयास करे तो अच्छी नौकरी प्राइवेट सेक्टर या गवर्नमेंट जॉब से व्यक्ति प्राप्त कर सकता है। तो कुल मिलाकर ऐसा संकेत यहाँ भी नजर आया और आपके जीवन में मकान भी बनेगा, इस बात का भी संकेत यहाँ पर दिखाई दिया। अब बात करते हैं आपके हृदय रेखा के बारे में। हृदय रेखा, और जब हृदय रेखा पर इस प्रकार का दीप आ जाए तो निश्चित रूप से पत्नी के साथ वैचारिक मतभेद या पत्नी के साथ कोई ऐसी घटना घटे जिसके कारण व्यक्ति के बीच में वैचारिक मतभेद या कुल मिलाकर हृदयांगनी रेखा है ये, तो जब इस पर दीप बन जाता है तो निश्चित रूप से कोई ना कोई घटनाक्रम घटता है और उसके कारण व्यक्ति का जीवन के जो हृदय है वो टूट जाता है। इस प्रकार की हृदय रेखा रोग का कोई भारी संकेत यहाँ पर नजर नहीं आ रहा है। निम्न मंगल पर्व के बारे में बात करेंगे। कर्म रूपी रेखाओं के लिए निम्न मंगल पर्वत जाना जाता है। कर्म रूपी रेखा यहाँ पर कुल मिलाकर बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं है। अगर व्यक्ति बहुत ज़्यादा अगर कोई व्यापार करता है, कुछ कर करता है, तो कुल मिलाकर व्यक्ति के पास बहुत ज़्यादा ऊर्जात्मक रेखाएं होनी चाहिए। यानी आपके पास में उतनी ऊर्जा की रेखा नहीं है जितनी आप एनर्जी से मेहनत करें तब जाकर अच्छा धन प्राप्त कर सकें। तो ये उस प्रकार के संकेतों को दिखलाने वाली आपकी यहाँ पर मंगल वाली रेखाएं जो टूट टूट कर चल रही हैं। तो विश्राम भी करते हैं, काम भी करते हैं, विश्राम भी करते हैं, या कभी-कभी नौकरी के साथ साइड में व्यक्ति बिजनेस करता है। अब बात करते हैं आपकी बुद्धि रेखा की। बुद्धि रेखा बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपकी बुद्धि रेखा है। जब इस प्रकार की बुद्धि रेखा बेहतरीन होती है तो व्यक्ति के पास दिमागी योजनाओं को सही डिसीजन लेने की ताकत भी प्राप्त होती है। इसी में से एक रेखा जाकर के और जहाँ दीप वाली रेखा की तरफ जाती है तो यानी पत्नी के साथ वैचारिक मतभेद होकर के या किसी और कारण से तलाक जैसी स्थितियां प्राप्त हो जाती हैं। चलिए अब बात करते हैं इसके बाद हम आपके यहाँ पर द्वितीय मंगल पर्व के बारे में। अभी यहाँ पर किसी प्रकार के झगड़े के, झंझट के, मुकदमे के कोई भी रेखा यहाँ पर मौजूद नहीं है। मैं बात करता हूँ आपके चंद्र पर्वत के बारे में। चंद्र पर्वत और उससे निकलने वाली रेखाओं का संबंध यहाँ लगभग लगभग आपके पास भाग्य रेखा की तरफ कुछ इशारा करता है। यानी अभी उस रेखा में इतनी जान नहीं है जो आपको विदेश यात्रा करा सके, दूर स्थानों की यात्रा करा सके, कोई विशेष दूर से स्थानों से जुड़ कर के लाभ दिला सके, ऐसी कोई भी मजबूती के साथ रेखा नहीं है।
व्यापारिक रेखाओं के लिए बुद्धि रेखा आपकी कनिष्ठा उंगली ठीक थी, लेकिन जब ये रेखाएँ चलती हैं तो ये बहुत ज़्यादा मजबूती के साथ व्यापार नहीं कराती, यानी कुल मिलाकर व्यापार के अंदर उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ता है। सूर्य पथ पर जाने वाली ये रेखा आपको मैंने पहले भी बोला था, अगर व्यक्ति राज्य सरकार की नौकरी या अच्छी नौकरी के लिए प्रयास करे तो कर सकता है। साथ ही साथ यहाँ पर क्योंकि भाग्य रेखा से इसका संबंध सूर्य पर्व के लिए है, यानी साइड में व्यक्ति व्यापार भी कर सकता है। तो कुल मिलाकर दोनों चीज को समान रूप से चलाकर व्यक्ति चल सकता है। ऐसी ये आपके पास सूर्य रेखा है जिसमें थोड़ी बहुत भागदौड़ का सामना आपको करना पड़ेगा। अब बात करता हूं मैं आपके यहाँ पर सीधा सीधा पहले शुक्र पर्व के बारे में। शुक्र पर्व, और यदि शुक्र पर्व को देखते हैं, अब ईश्वर कृपा से शुक्र पर्व पर ऐसी कोई रेखा नहीं जो आपके जीवन के अंदर वैवाहिक समस्याएं आ सकें। कुल मिलाकर के सामान्य सा शुक्र पर्व है, सामान्य से सुख साधन आपके पास में विराजमान है इस पर्व को दिखलाने वाली रेखा। चलिए अब बात करते हैं इसके बाद आपकी आयु रेखा के बारे में। आयु रेखा आपकी ये अंदर वाली रेखा है, यहां पर ये रेखा आपकी आयु रेखा है, लेकिन अंदर वाली जो रेखा है ये आपके पास मंगल रेखा है, यानी कुल मिलाकर ये मंगल रेखा है, ऊपर वाली आयु रेखा है। और जब मंगल रेखा आयु रेखा को कवरेज देती है तो वो बन जाती है स्वयं अपने आप में आयु रेखा। तो मणिबंध तक पहुंच गई, 80 वर्ष की आयु व्यक्ति के पास में है और इस तरीके का। लेकिन ये अपने आप में 60 वर्ष के बाद जो आयु रेखा आपकी खत्म हो रही है, फिर उसके बाद चालू हो रही है, ये एक बड़े स्थान परिवर्तन का योग भी होता है। यानी व्यक्ति अपने जीवन में, अ, 60 से भी पहले हो सकता है, ये लगभग अट्ठावन सत्तावन वर्ष में कोई नया मकान ले ले, कोई स्थान परिवर्तन कर ले, इस तरह की स्थिति को भी ये रेखाएं बताती हैं। तो यहाँ पर मैंने बताया आपको आपकी सारी रेखाओं का पढ़ने के फल को, और अब मैं बताने वाला हूँ आपके सवालों के जवाब को। आपने कहा अबाउट बिजनेस और जॉब, पूरे हाथ में मैंने देखा और बहुत ज़्यादा देखने के बाद मुझे को पता लगा कि इस व्यक्ति के अंदर टैलेंट है, ये चाहे तो जॉब के साथ साथ व्यापार को भी कर सकता है। व्यापारिक रेखा सूर्य रेखा जब ज़्यादा संबंध बनाती है तो ऐसा व्यक्ति व्यापार में रुचि ज़्यादा रखता है। तो कुल मिलाकर आप चाहें तो दोनों साधनों के द्वारा अपने धन के आगमन को बना सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं इसके बाद आपकी यहाँ पर चौवन वर्ष पर, जहाँ चौवन वर्ष की रेखा है वहाँ पर भाग्य रेखा का स्वरूप ठीक प्रकार से चल रहा है और लगभग साठवें वर्ष के बाद ये दूसरी भाग्य रेखा का उदय होता है। तो ये इस तरीके से। और आपने पूछा सेकंड मैरिज के बारे में, तो यहाँ वो छोटा सा दीप उस तरह का दिखाई दिया था और कुल मिलाकर एक छोटा सा एक्स का चिन्ह इधर भी नजर आ रहा था, जिसके कारण आपके जीवन में तलाक हुआ होगा यहाँ पर। और हाँ तो ठीक है, अब आइए बताता हूँ, क्योंकि यहाँ पर आपने मुझसे जो सवाल पूछा है वो पूछा है सेकंड मैरिज के बारे में। बृहस्पति पर्व पर इस समय कोई भी दूषित रेखा नहीं है। एक बात, बृहस्पति पर्व चतुर्भुज के साथ विराजमान है, शुक्र पर्व पूरी तरीके से ऊर्जित है, साथ ही साथ यहाँ पर कोई भी अशुभ चिन्ह नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि आप यदि चाहें तो अभी कुल मिलाकर के अपने जीवन में विवाह के लिए अगर प्रयास करेंगे तो क्योंकि यहाँ आपकी जो गणित है उसके अनुसार जो दिखाई पड़ता है वो दिखता है कि एक साल के अंदर आप विवाह कर लें, नहीं तो उसके बाद फिर मुश्किल हो जाएगी। तो ये एक आपके पास एक बेहतरीन सा ट्रायंगल भी बन रहा है बुद्धि रेखा पर सही डिसीजन लेकर के, तो ये यहाँ बैठ रहा है जाकर लगभग आपके जो ट्रायंगल छोड़ रहा है वो लगभग आपकी चौवन वर्ष के आसपास। तो कुल मिलाकर आप कर सकते हैं साल भर के अंदर विवाह का योग की काफ़ी यहाँ पर दिखाई पड़ता है। तो ये सब हो गया। अब आपने पूछा हेल्थ के बारे में, मुझे कोई हेल्थ के इश्यूज यहाँ किसी भी प्रकार से खराब दिखाई नहीं दिए। आप अपनी आयु रेखा से ना घबराएं, उसके अंदर मंगल रेखा कवच रूप में तैयार है, सारी मुसीबतों को जीतने की जो काम करती है। तो बस क्या करें आप पूजा पाठ जिसके द्वारा आपका जल्दी से जल्दी विवाह हो जाए और आपके कार्य में आपको सफलता मिले, आपका काम सही तरीके से चले। उसके लिए आपको फायर ओपल जल्दी से जल्दी इस उंगली के अंदर पहनना चाहिए। यह आपको ऊर्जा देगा और पौरुष शक्ति भी देगा, साथ ही साथ आपके काम धंधे को चलाएगा। तो ये आप यहाँ पहन लीजिए फायर ओपल, और पांच माला का कम से कम अगर हो सके तो जाप कीजिएगा। ओम ब्रह्म बृहस्पते नमः, ओम ब्रह्म बृहस्पते नमः कि इस मंत्र की माला का जाप यदि पांच माला का जल्दी करेंगे तो आपको जल्दी आपका विवाह की काम हो जाएगा। नमस्कार।